आज हम बनाएँगे पके हुए केले की बहुत ही आसान रेसिपी। खासकर ये बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कप गेहूँ का आटा लेंगे। आप चाहे तो मैदा से भी इसे बना सकते हैं, पर गेहूँ का आटा हेल्थ के लिए अच्छा होता है। उसके बाद एक चम्मच हम चीनी डाल देंगे अच्छे से पीस कर। अब एक चम्मच हम इसमें तेल डाल देंगे, रिफाइन ऑयल डाल देंगे, आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गुनगुना पानी लेंगे और इस पानी को आटे में थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और आटे को मिक्स करते जाएँगे। इसके बाद हम आटे को अच्छे से गूँथ लेंगे। तो जैसा पूरी के लिए आटा गूँथते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके का हमें गूँथ लेना है, ना ज़्यादा सॉफ्ट और ना ज़्यादा टाइट गूँथना है। तो पूरी के जैसा आटा हमें गूँथ लेना है। आटा देखिए अच्छे से गूँथ चुका है। तो अब इसमें हम हल्का सा तेल डालकर आटे को थोड़ा और मसल लेंगे, जिससे कि ये चिकना हो जाए। तो ये देखिए आटा अच्छे से गूँथ चुका है। अब हम इसे आटे को लेंगे और इस तरीके से इसे रोल कर लेंगे और इसका क्या करेंगे कि हम बराबर बराबर साइज़ में हम इसे काट कर इसके चिकने गोले बना लेना है इस तरीके से। और जब इसके गोले बन जाए तब हम क्या करेंगे कि एक बाउल में हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे और इस तेल में हम जो गोले बनाकर हमने आटे का रखा है उसे तेल में अच्छे तरीके से चिकना करके रख देंगे। तो सारे गोले को इसी तरीके से बनाकर तेल में हम लगाकर रख देंगे ताकि गोले हैं वो सूखे नहीं। अब इसके बाद सारे गोले बनाने के बाद हम इस इन्हें ढक देंगे। अब हम पके हुए केले लेंगे। तो केले आपके थोड़े ज़्यादा भी पके हों तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब पके हुए केले के हम छिलके निकाल लेंगे। तो आप जिस क्वांटिटी में बना रहे हो उसी हिसाब से केले लें। तो सारे केले के छिलके निकाल लेंगे और इसके बाद हम क्या करेंगे कि हम जो ये केले हैं इसे एकदम पतले पतले स्लाइस में काट लेना है, मोटा नहीं, एकदम पतला पतला काट लेना है और सब इक्वल साइज़ में काटना है। तो सारे केले को हम इसी तरीके से पतले पतले स्लाइस में काट लेंगे और सब एक ही साइज़ में कटा हुआ होना चाहिए। अब केले काटने के बाद हमने जो गोला बनाकर रखा था तो ये देखिए गोले बिल्कुल भी नहीं सूखे हैं। अब हम क्या करेंगे कि इन्हें हम बेल लेंगे। तो रोटी से थोड़ा मोटा बेलना है, जैसा हम पराठा के लिए बेलते हैं ना, बिल्कुल वैसा बेल लेंगे इसे। तो थोड़े से टेढ़े मेरे भी हो जाएं अगर इनके किनारे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
लेकिन रोटी हम एकदम बराबर बेलेंगे, कहीं मोटा या कहीं पतला नहीं।
अब बेली हुई रोटी के ऊपर हमने जो केले काट कर रखे थे, उन्हें इस तरीके से उठाकर रोटी के ऊपर रख देंगे। तो इसी तरीके से हम दूसरा, तीसरा लाइन भी रख लेंगे और केले को एकदम अच्छे से रखना है। अगर आपको लगे कि केले कहीं कम या कहीं ज़्यादा हो रहे हैं तो उसे अच्छे से सेट कर लीजिए आप। अब ये देखिए, हमने सब तरफ़ से अच्छे से सेट कर लिया। इसके बाद क्या करेंगे कि हम इस तरीके से रोटी को उठाएँगे एक साइड से और मोड़ देंगे और इसी तरीके से दूसरे साइड से भी उठा के इसे भी मोड़ देंगे। जो हमने मोड़ा है उसके ऊपर हम रख देंगे। इसके बाद नीचे से उठाएँगे और इसे इस तरीके से मोड़ के हल्का हल्का हमें प्रेस कर देना है और ऊपर से भी उठा के इस तरीके से हम हल्का हल्का प्रेस कर देंगे।
ये देखिए कितने अच्छे से और आसानी से बनकर तैयार हो चुका है। बिल्कुल कहीं से नहीं फटा है और इसे बनाना कितना आसान है और एकदम चौकोर शेप में आ चुका है। बस इसी तरीके से हम सबको बना लेंगे। तो दूसरा मैं फिर से दिखा देती हूँ। एक साइड से इसे मोड़ेंगे और दूसरे साइड से भी इसे उठाकर हमने जो पहला साइड मोड़ा है उसके ऊपर हल्का सा रख कर हम प्रेस कर देंगे और फिर हम इसे नीचे साइड से इसी तरीके से उठाएँगे और इस तरीके से हल्का हल्का प्रेस कर देंगे। उसके बाद ऊपर साइड से भी उठाकर मोड़ देंगे और हल्का हल्का प्रेस कर देंगे। तो ये देखिए हमारा चौकोर शेप में बनकर, स्क्वायर शेप में बनकर तैयार हो चुका है बहुत ही आसान तरीके से। अब हम एक चम्मच तेल तवा या फ्राई पैन में डालकर हमने जो चौकोर शेप में बनाकर रखा है डाल देंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच में रखें और इसे हल्का हल्का स्पैचुला से इस तरीके से हम घुमाएंगे ताकि ये अच्छे से सिके। और इसके बाद हम क्या करेंगे कि ये नीचे से तो सिक ही रहा है तेल में, हल्का हल्का तेल ऊपर भी इसके ऊपर डाल देंगे चम्मच या ब्रश से इस तरीके से, ताकि ये ऊपर से भी हल्का हल्का सिकते रहे। और इस तरीके से स्पैचुला से हम इसे घुमाएंगे और थोड़ी देर के बाद हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए नीचे से अच्छे से सिक चुका है, ब्राउन कलर आ चुका है। तो बस ऐसे ही हमें सेक लेना है। और दूसरे साइड भी हम इसी तरीके से हल्का हल्का स्पैचुला से घुमाते हुए सेकेंगे और थोड़ी देर के बाद हम इसे पलट लेंगे दूसरे साइड से भी। तो ये देखिए दूसरे साइड भी ये अच्छे से सिक चुका है। बस अब इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से लो टू मीडियम के बीच में हमें अच्छे से इन्हें सेक लेना है। तो बचे हुए तेल में हम दूसरा डाल देंगे। अगर तेल ख़त्म हो जाए तो आप फिर से एक चम्मच तेल डालकर और इन्हें लो टू मीडियम के बीच में अलट पलट कर अच्छे से सेक ले ताकि कहीं से भी कच्चे न रह जाएं। तो ये हमारे टेस्टी केले के स्क्वायर शेप के पराठे बनकर तैयार हैं बहुत ही आसान तरीके से। बच्चों को गर्मा गर्म खिलाएं, बहुत ही पसंद आएंगे। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.